नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। एक हिंदी फिल्म का गाना है कि साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा, मिलकर साथ पाना। लेकिन सवाल है कि राजनीति में क्या कोई एक दूसरे के साथ आ पाता है, और जब भी वह भी मौका राजनीति में सत्ता की कुर्सी पाने का हो, क्योंकि नीतीश कुमार जो bihar के मुख्यमंत्री हैं और जदयू के शीर्ष नेता हैं, वे इन दिनों विपक्षी एकता की कवायद को आगे बढ़ाने के लिए, विपक्ष को एक छतरी के नीचे लाने के लिए कांग्रेस के नेताओं से मुलाकात किए हैं और इसके पहले भी उन्होंने कई दलों के नेताओं से मुलाकात की है। तो बड़ा सवाल उठता है कि नीतीश जिस पहल को आगे बढ़ा रहे हैं उसमें कौन-कौन उनके साथ होंगे और साथी हाथ बढ़ाना में कौन-कौन साथी उनके साथ आएगा और किसको किसकी ज़रूरत है। दरअसल यह सवाल इसलिए महत्वपूर्ण है कि जिस विपक्षी एकता की बात की जाती है उसमें अगर हम बात bihar की ही करें तो bihar में चाहे राष्ट्रीय जनता दल हो, जनता दल यूनाइटेड हो, कांग्रेस हो या फिर वाम दल हो, ये भले ही तमाम दल मौजूदा समय में एक छतरी के नीचे राजनीति कर रहे हों, लेकिन इन तमाम दलों की अगर राजनीति की स्थिति को भी आप देखेंगे तो ये तमाम दल अलग अलग रहे हैं। इसके अलावा जो अलग अलग राज्यों में सरकारें हैं या फिर राजनीतिक दल हैं, चाहे दक्षिण के राज्यों में तमिलनाडु की बात करें तो वहाँ पर स्टालिन की सरकार है, कर्नाटक की बात करें तो वहाँ पे समाजवादी धड़े से निकले हुए जनता दल एस के एच डी देवेगौड़ा प्रभुभावशाली राजनीति करते हैं। इसी तरीके से आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में भी केसीआर और इसके अलावा कई अन्य दल के जो नेता रहे हैं वो रहे हैं, जिसमें चंद्रबाबू नायडू की राजनीति आंध्र प्रदेश में सक्रियतापूर्वक रही है। बीजू जनता दल वह नेता है जो कि उड़ीसा में सक्रिय हैं। वहीं ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल में सक्रिय हैं। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी और मायावती सक्रिय हैं। तो इसी तरीके से महाराष्ट्र में शिवसेना सक्रिय है। इतना ही नहीं, चाहे हम अगर बात हरियाणा की करें, पंजाब की करें या फिर हिमाचल प्रदेश की करें या पूर्वोत्तर राज्यों में असम से लेकर के मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा, नागालैंड तमाम राज्यों की हो, इन तमाम राज्यों में एक एक जो विपक्षी दल कोई ना कोई मौजूद है, उन सब में सबका अगर इतिहास टटोलेंगे तो वो समाजवादी धड़े से बाहर आए हैं, यानी कि समाजवाद इनके साथ रहा है। ये सब लोहिया और जेपी के ही आंदोलन और उनके राजनीति की छतरी से बाहर आए हुए दल हैं। लेकिन अगर आप ध्यान देंगे तो ये ऐसे दल हैं जो कभी भी एक दूसरे के साथ रहते हुए भी एक दूसरे की टांग खिंचाई में पीछे नहीं हटे हैं। और समाजवादियों के पास में तो यह उनका एक कहा जाए तो स्याह इतिहास रहा है कि वे जिनके साथ रहे हैं वे कभी एक दूसरे के साथ नहीं रहे हैं। तो इन जिन जिन दलों की मैंने बात की, ये सब समाजवाद और जेपी आंदोलनों के निकले हुए नेता और दल हैं। इन सब का इतिहास ऐसा ही है। अगर आप इतिहास पर ही गौर करें तो जब वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में देश में राजनीतिक अस्थिरता का दौर देखने को मिला और पीवी नरसिम्हा राव वाली जो कांग्रेस सरकार को केंद्र में बहुमत नहीं मिली और तेरह दिन की अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार गिर गई, तो इसी अप्रैल के महीने में, इसी 11 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे को देश ने समाजवादी धड़े से निकलने वाले एच डी देवेगौड़ा को प्रधानमंत्री के रूप में विराजित होते देखा। लेकिन स्थिति हुई कि एच डी देवेगौड़ा को उनके ही साथियों के द्वारा बार-बार कई मौकों पर स्थिति आई कि टांग खिंचाई की गई और एच डी देवेगौड़ा को अंततः महज एक साल माने नौ महीने के भीतर ही पद छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा। और बाद में कहा जाता है कि ये जो उसी सरकार में विदेश मंत्री हुआ करते थे गुजराल, वह उस दिन घर पर सोए हुए थे और तमाम दलों के नेता जो समाजवादी धड़े से ही थे वह उनको नींद में ही जगाने के लिए गए और कहा कि गुजराल साहब आप जगिए, आपको प्रधानमंत्री बनना है। और उसके बाद उन्होंने प्रधानमंत्री पद की शपथ ले ली। लेकिन महज छः महीने भी आई के गुजराल देश के प्रधानमंत्री नहीं रहे और इंद्र कुमार गुजराल को भी पीएम पद से इस्तीफा देना पड़ा। यही स्थिति अलग-अलग राज्यों में रही। तो समाजवादियों का जो इतिहास है वह एक छतरी के नीचे आ तो जाते हैं, लेकिन उसे लंबे अरसे तक आगे बढ़ाने में कभी भी सफल नहीं होते हैं। तो नीतीश भी उसी समाजवाद के धड़े से निकले हैं, उसी जेपी के आंदोलन से निकले हैं और नीतीश के साथ साथ जो अन्य दलों के नेताओं की मैंने बात की वो तमाम का भी वही राजनीतिक इतिहास रहा है। तो ऐसे में बड़ा सवाल उठता है कि वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव के दौरान क्या ये जो तमाम अलग अलग राजनीतिक धड़े के लोग हैं ये एक छतरी के नीचे आने के लिए कुलबुला रहे हैं, तो इनकी जो कुलबुलाहट है वह कुलबुलाहट क्या साकार सपने के ओर आगे बढ़ेगी, या फिर जैसा मैंने आपको बताया कि वर्ष उन्नीस सौ छियानवे संतानवे के दौर में देश ने देश समाजवादियों की सरकार देखी, लेकिन उस सरकार को गिरते बनते बिखरते भी देखा। तो एक बार फिर से जिस बात को लेकर के नीतीश ने आगे आकर के विपक्षी एकता की पहल की है, वह पहल क्या साकार होगा और क्या उनके इस पहल को साकार करने में उनके ही जेपी और लोहिया के आंदोलनों से निकले हुए जो तमाम नेता हैं वह उनके सपने को साकार होने देंगे? क्योंकि जो मैंने बताया कि राजनीतिक इतिहास तो इनका ऐसा ही रहा है। देखना महत्वपूर्ण होगा कि क्या राजनीति में अब जो नई तरीके की चुनौती है उसमें भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए ये तमाम दल अपने अपने जो अभिमान है उसे त्याग करके और क्या एक दूसरे के साथ आने में खुद को सुगम महसूस करते हैं।